तो फाइनली आज आपका इंतज़ार जो कि लंबे टाइम से था, आज वो ख़त्म हो जाएगा। मेडिकल वीडियो आपका फाइनली आज हम आपका क्लियर करने वाले हैं कि कौन कौन सा पॉइंट आपका ज्वाइनिंग टाइम मेडिकल के अंदर चेकअप किया जाएगा, उसी पॉइंट्स पर हम बात करेंगे। और बाकी आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जो भी नए कैंडिडेट्स जुड़ रहे हैं। फेज़ टू का भी आपका प्रिपरेशन स्टार्ट हो गया एक दो हज़ार चौबीस बैच को लेकर। लिंक आपको टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, जीडी वगैरह वहाँ पर स्टार्ट है आपका, तो आप लोग ज्वाइन कर लेना। और आज आपका सेकंड बैच वाले मोस्टली कैंडिडेट्स आज बीसी सेशन को ज्वाइन कर रहे हैं, वॉइस चैट सेशन टेलीग्राम का। तो अगर आपके मन में कोई डाउट है ट्रेनिंग को लेकर या एयरफोर्स के रिगार्डिंग कोई, मतलब कि जो जो लड़के ट्रेनिंग पर जा रहे हैं, गर्ल्स जा रही है ट्रेनिंग के अंदर, तो अगर आपके मन में कोई डाउट है ट्रेनिंग से रिलेटेड या मेडिकल से रिलेटेड कोई भी डाउट है आपका, तो आप बैच नंबर टू के कैंडिडेट से आप पूछ सकते हैं, ठीक है। आपके पास मौका है पूछने का, तो टेलीग्राम को ज्वाइन करो, लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है ग्रुप का मिशन अग्निवीर को, और टेलीग्राम चैनल को भी आप लोग इन्फॉर्मेशन के लिए सब्सक्राइब कर लेना, लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। अब चलो मुद्दा पर आ जाते हैं, यहाँ पर सीधा बात करते हैं। यहाँ पर वो आपका जो मेडिकल है, पॉइंट्स नंबर वन है आई चेकअप आपका कंपलसरी है। आई चेकअप आपका किया जाएगा, चाहे बॉयज़ हो गर्ल्स हो, आई चेकअप आपका कंपलसरी है, बिल्कुल होगा। आई चार्ट आपको दिखा देते हैं, ये आई चार्ट होगा आपका बेलगांव के लिए, ठीक है। ताम्रम के लिए आइडिया नहीं है कि कौन सा आपका आई चार्ट आ जाएगा, जो चीज़ है वो आपका जेन्युइन बताएंगे। देखो जब आइडिया ही नहीं है तो आपका ताम्रम का हम बात नहीं करेंगे कि आज ताम्रम में कौन सा आई चार्ट आपका आ सकता है। तो जो वहाँ पर अपना मेडिकल वगैरह दिए होंगे तो उनको आइडिया होगा कौन सा आई ए ओ एक्स वाला आता है कि ई वाला आता है, बट आप दोनों के लिए प्रिपेयर हो जाना पहले से, कुछ भी हो, ठीक है। अब देखो क्या है कि आप आसानी से पढ़ लोगे, ऊपर से कुछ लेटर को पढ़ाकर आपका क्लियर करा देते हैं, ज़्यादा आपका टाइम लेते नहीं है, नीचे तक आपका पढ़ाने की कोई नीड नहीं होता, ऊपर से ही कुछ लेटर पढ़ाकर आपका क्लियर हो जाता है, ठीक। तो ये आपका जो आई चार्ट है ना, ये आई चार्ट आपको मिलेगा टेलीग्राम पर, टेलीग्राम चैनल पर डालेंगे, ग्रुप में भी डाल देंगे, तो आप इसे डाउनलोड करके जो लड़के और लड़की बेलगांव जा रहे हैं उनके लिए काफ़ी ये इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। बाकी अगर हम बात करें आपका, तो मेडिकल के अंदर में आई चेकअप तो आपका हो ही जाएगा। और हाँ, जो लड़का या लड़की चश्मा का यूज करते हैं या करती हैं तो अपना वो चश्मा भी साथ में कैरी करेंगे, प्रिस्क्रिप्शन का कोई नीड नहीं है, चश्मा आप अपना लेकर जाना। दूसरा नंबर पॉइंट है आपका वेट को लेकर। वेट आपका छः केजी तक एक्सेप्टेबल है, यानी कि छः KG more than six KG भी अगर आपका होता है फिर भी आपको ले लिया जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो वेट को लेकर काफ़ी लड़के कंसर्न में थे, बट आपका यहाँ पर क्लियर हो गया होगा, तो वेट का कोई सीन नहीं है, वेट आपका हो जाएगा। स्किन डिजीज़ आपका देखो यहाँ पर थोड़ा सा ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्किन डिजीज़ में आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, हाइजीन को मेंटेन करके रखो अपना।
अब आपका रिपोर्टिंग में उतना टाइम है नहीं, पंद्रह सोलह दिन आपका बचा हुआ है, इक्कीस तारीख का फर्स्ट डे रिपोर्टिंग है, ठीक है। तो टाइम आपका उतना है नहीं, आज आपका चार तारीख ऑलरेडी हो चुका है। तो जितना हो सके आप लोग हाइजीन वगैरह मेंटेन करके रखो। और ये स्किन डिजीज, पिंपल्स वगैरह देखो आपका चल जाता है, बट आपका ये कम्युनिकेबल डिजीज, छुआछूत वाला जो बीमारी हो गया, प्राइवेट पार्ट्स में भी बहुत सारे लोगों को बीमारी हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारी आपका स्किन डिजीज से काफ़ी आपको सावधान रहना है, ये बात मेरा आप कान खोलकर ध्यान से सुन लो। उसके बाद आपका प्राइवेट पार्ट्स डीपली चेक होगा, आपका प्राइवेट पार्ट्स भी देखा जाएगा, ठीक है। तो प्राइवेट पार्ट्स को भी इग्नोर नहीं कर सकते, यहाँ पर आपका ये चेकअप होगा। उसके बाद सीरियस इंजरी है और आपका फ्रैक्चर है, तो इन सब चीज़ों को देखा जाता है जो हमने यहाँ पर नोट डाउन किया है। एक आपका ईएनटी होता है, पॉइंट नंबर सिक्स में आप लोग ये भी ऐड कर लीजिएगा। ईएनटी मतलब ई का मतलब हो गया आपका ईयर, एन का मतलब होता है आपका नोज और टी का मतलब होता है आपका थ्रोट, यानी कि कान, नाक और आपका मुंह के अंदर गला वगैरह ये सब चेक कर लेंगे। बाकी कुछ आपका हल्का फुल्का थोड़ा बहुत एक्सरसाइजेज करा देते हैं, ठीक है, पंजे वंजे पर जंप मरवा देंगे थोड़ा बहुत, तो थोड़ा बहुत आपका एक्सरसाइज वगैरह भी करा देते हैं। तो ये देखो आपका जो मेडिकल होता है ना, एएससी वाइज आपका मेडिकल होता है। एएससी के जो मेडिकल ऑफिसर हैं उनके ऊपर ये डिपेंड करता है कि कौन सा पॉइंट आपका वो चेक करेंगे, कौन सा नहीं करेंगे। तो आपके जो एएससी के जो ऑफिसर होंगे मेडिकल वाला, वहाँ पर वो मौजूद रहते हैं, वो आपका वो चेकअप के लिए मौजूद रहते हैं। तो एएससी वाइज आपको लाइन में खड़ा करके पंद्रह मिनट में पचास लड़कों का मेडिकल कर दिया जाता है। आप, आप आइडिया लगा लो कि आपका पर कैंडिडेट कितना मिनट का मेडिकल वहाँ पर होगा। पंद्रह मिनट में पचास लड़के फ्री हो जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग जो हवा बना कर रखे हो कि ऐसा होगा वैसा होगा, बिल्कुल नहीं होगा। जो आपका मेडिकल होना था इनिशियल आपका ग्राउंड फिट हो हो गए, ग्रीन कार्ड मिल गया आपका। यहाँ पर आपको बुलाया गया है किसके लिए, ज्वाइनिंग के लिए बुलाया गया है ना। तो मेन काम आपका ज्वाइनिंग है, डॉक्यूमेंटेशन आपका मेन काम है, ना कि आपका ये बस आपका एक अब फॉर्मेलिटीज होता है कि थोड़ा बहुत चेकअप करके आपको एंट्री करा दिया जाता है, ठीक है। कि कहीं कुछ आपका मतलब ऐसा सीरियस चीज़ ना निकल जाए, मतलब कि बहुत सारे ऐसे होते हैं जो सर्जरी करा लेते हैं, बहुत सारे ऐसे होते हैं जो हाथ पैर तोड़वा कर पहुँच जाएंगे। तो इन सब चीज़ों को थोड़ा बहुत देखा जाता है, ठीक, क्योंकि आपका ट्रेनिंग होने जा रहा है, कोई मजाक नहीं है, ट्रेनिंग है। ट्रेनिंग आपका ऐसा ना हो कि मतलब कि हल्का ट्रेनिंग होगा, प्योर रगड़ा आपका ट्रेनिंग होगा बिल्कुल। तो ट्रेनिंग आपका है तो थोड़ा सा रिस्क एयरफोर्स तो ले नहीं सकती है, तो सर्जरी वगैरह, फ्रैक्चर वगैरह, स्किन डिजीज वगैरह, इन सब चीज़ों से थोड़ा सा दूसरे कैंड मतलब कि स्किन डिजीज वगैरह, कुछ एलर्जी वाला जो रोग वगैरह जो डिजीज है ये होगा तो आप दूसरे कैंडिडेट्स तक भी ये पहुंच सकता है। तो इसलिए थोड़ा सा ये कंसर्न वाला चीज़ होता है कि स्किन से कोई प्रॉब्लम ना आपको, डिजीज वगैरह कम्युनिकेबल छुआछूत वाला बीमारी तो नहीं है।
तो और बाकी आपका फ्रैक्चर और ये सब सर्जरी देखते हैं कि इनसे कोई आपको मतलब कि तो ये सब तो नहीं करा लिए आप, ठीक। तो ये सब आपका चेकअप किया जाता है, ठीक। और बाकी कुछ है नहीं आपका, ना तो आपका ईसीजी होगा, ना बीपी होगा, ना ब्लड टेस्ट होगा, ये सब नहीं होगा, ना एक्सरे वगैरह होगा आपका, तो ये सब चेक नहीं होता है। बाकी आप पूछोगे फ्लैट फुट, नॉकनी वगैरह, ये सब चीज़ों में कोई बाहर नहीं होता है। मेन आपका जो बाहर होने वाला पॉइंट होता है मैंने आपको बता दिया, स्किन से बच कर आना है। ये आपका जो एलर्जी वगैरह रोग है ना, इनसे बचना है। और प्राइवेट पार्ट्स में अगर मतलब कि कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आपको, बस बात इतना सा है। आई चेकअप आपका हो जाएगा, बात ख़त्म है। यही आपका मेडिकल है। मतलब आप मान लो कि वहाँ पर जितने भी लड़के जाएंगे ताम्बरम और बेलगांव में 99.9% वो अंदर चले जाएंगे। उनमें से एक या एक आध दूगा निकल कर कभी हो सकता है कि कुछ ऐसे होंगे जिनका चोट लग गया होगा रिसेंट टाइम में, मतलब कि चोट का मतलब ऐसा नहीं कि आप, अ, अ, हल्का चोट वो सब चलता है, लेकिन अब ऐसा होगा कि किसी ने फ्रैक्चर ही करा लिया, पैर तोड़वा लिया अपना, सर्जरी कराकर पहुंच गया हो, ऐसे लड़कों को थोड़ा सा निकाल कर रखा जाता है, ठीक है। और उनके पास भी एक मौका होता है अपील का। अगर आप ज्वाइनिंग टाइम मेडिकल में बाहर हो जाते हो तो आप एक बार अपील कर सकते हो। अपील करोगे फिर से आपका अगला इंटेक में जो कि मेडिकल कराकर अगर आपका एज रहता है तो आप फिट हो जाओगे, तो अगला इंटेक में भी ज्वाइन कर सकते हो। मतलब ज्वाइनिंग टाइम मेडिकल में आप परमानेंट बाहर नहीं हो सकता, आपके पास अपील का एक मौका होता है, अपील करोगे फिर से आप ज्वाइन करोगे अगला इंटेक में, ठीक है। तो ये सीन होता है। और ये जो आपका चेकअप है, यही चेकअप है, नॉर्मली चेकअप है आपका। Eye, weight, skin, private part, serious injury and fracture वगैरह है, बस बात खत्म है। और ये एंटी हो जाएगा, थोड़ा बहुत एक्सरसाइज हो जाएगा आपका, बस आउट। मतलब कि आप मान लो कि यही आपका कि, अ, जितना भी होगा आउटर ही होगा, ठीक है, इंटरनल नहीं होगा। एक्सटर्नल जितना भी जांच जो भी होगा आपका एक्सटर्नल 15 मिनट में 50 कैंडिडेट्स फ्री हो जाएंगे, कोई दिक्कत वाला सीन नहीं है। अब अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट्स कर लेना, अदरवाइज आप टेलीग्राम ज्वाइन करो, डायरेक्ट हमसे बात करो वीसी में। और बैच नंबर 2 के भी जो लड़के आ रहे हैं उनसे भी बात कर सकते हो, अपने डाउट को क्लियर कर सकते हो। बाकी आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यही था आपका मेडिकल का, कुछ खास नहीं है इसमें, डरने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर आप डरोगे तो बहुत मतलब कि आप मान लो कि बेवकूफ़ हो, ठीक है, इतना मान लो आप बेवकूफ़ हो, क्योंकि डरने की कोई नीड ही नहीं है। यहाँ पर हमने आपका सब कुछ क्लियर कर दिया है, ठीक। तो डरो मत, विश्वास करो, ठीक है, क्योंकि ट्रस्ट ही सबसे बड़ा चीज़ होता है। जो हमने बताया वही आपका चेकअप होगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होने वाला है। और नॉर्मल चेकअप होता है, मोस्टली लड़के यहाँ से एंटर कर जाते हैं, कोई बाहर नहीं होता है, ठीक। तो बस आगे की आप, आपका यही हम कहना चाहूँगा कि, अ, अपना ख्याल रखना है, घर पर रहो, ठीक है। ट्रैवलिंग वगैरह या जितना हो सके आप अवॉइड करो, जाना नहीं है बाहर घर से, जितना सेफ रहोगे उतना आपके लिए काफ़ी रहेगा। रनिंग करना है सुबह या शाम, किसी एक टाइम को अपना चुन लो कि हाँ सुबह करना है या शाम करना है, ठीक है। तो आप एक टाइम को कोई पकड़ लो अपना, कि हाँ हमको सुबह करना है या तो शाम को करना है। ग्राउंड अगर आप सेलेक्ट करोगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि रोड में थोड़ा सा रिस्क होगा कि एक्सीडेंट वगैरह अनहोनी कुछ भी हो सकता है, इसीलिए आपका ग्राउंड ज़्यादा बेटर रहेगा कि पाँच किलोमीटर रनिंग करना है तो ग्राउंड कोई सेलेक्ट करे। या तो अगर आपका रोड है और जहाँ पर ट्रैफिक वगैरह कम है तो फिर वो भी ठीक है, आपका ट्रैफिक वगैरह कम हो तो चलेगा आपका, ठीक। तो रनिंग के लिए आप घर से बाहर निकलो, अगर अदरवाइज़ आपको निकलने की कोई नीड नहीं है, कुछ भी कभी भी कुछ हो सकता है, इसलिए आपको सेफ एंड सिक्योर रहना काफ़ी ज़रूरी है। अब देख रहे हैं बहुत सारे लड़के अपने मामा ही जा रहे हैं, कोई चाचा ही जा रहे हैं, कोई मतलब कि टूर पर निकल गया है, तो इन सब चीज़ों से आपको बचना चाहिए। अभी ये मौका नहीं है टूर पर जाने का, नानी मौसी जाने का आपका, ठीक है। तो ये सब चीज़ों से दूर रहो यार, अभी कुछ भी हो सकता है, इसलिए आपको अपना ख्याल रखने की ज़रूरत है। बाकी चैनल को आप लोग कर लेना सब्सक्राइब, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।